सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम षष्ठी कक्षा में अपनी पाठ्यपुस्तक संकल्पम भाग एक के चतुर्थः पाठः में क्रिया प्रकरणम का अध्ययन करेंगे।
तो आइए बच्चों, हम क्रिया प्रकरणम में धातु रूपों को पढ़ेंगे। धातु रूपों को पढ़ने से पहले हम जानेंगे कि धातु किसे कहते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। हिंदी में जिसे हम काल कहते हैं, उसी को संस्कृत में लकार कहते हैं। लकार मुख्यतः तीन होते हैं, लट लकार, लृट् लकार और लंग लकार। लट लकार को हम वर्तमान काल यानी प्रेजेंट टेंस कहते हैं। लृट् लकार को भविष्यत काल यानी फ्यूचर टेंस कहते हैं और लंग लकार को हम भूतकाल यानी पास्ट टेंस कहते हैं।
यहाँ पर केवल हम लट लकार और लृट् लकार को ही पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों, हम लट लकार से शुरुआत करते हैं। प्यारे बच्चों, लट लकार में तीन पुरुष होते हैं और तीन वचन होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। और पुरुष में प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, ये इन तीन पुरुषों का प्रयोग किया जाता है। इसमें लट लकार में कुछ नियमों का प्रयोग किया जाता है, जो लट लकार के सभी धातु धातु रूपों के पीछे आपको देखने को मिलेंगे। देखिए नियम क्या है। ती तह अंति, सी थह थ, आमी आवह आमह। प्रथम धातु पठ धातु लट लकार में पठति पठतः पठन्ति, पठसि पठथः पठथ, पठामि पठावः पठामः। गम धातु लट लकार में गच्छति गच्छतः गच्छन्ति, गच्छसि गच्छथः गच्छथ, गच्छामि गच्छावः गच्छामः। पा धातु लट लकार में पिबति पिबतः पिबन्ति, पिबसि पिबथः पिबथ, पिबामि पिबावः पिबामः। अस धातु लट लकार में अस्ति स्तः सन्ति, असि स्थः स्थ, अस्मि स्वः स्मः।
प्यारे बच्चों, अब हमने लट लकार में पठ, गम, पा और अस इन चारों धातुओं का उच्चारण करना सीखा। आगे अब हम लृट् लकार का उच्चारण सीखेंगे। लृट् लकार में इन्हीं चार धातुओं को हम पढ़ेंगे। बच्चों, जैसे लट लकार में हमने धातु के पीछे कुछ नियम लगाए थे, वैसे ही लृट् लकार में भी हम धातु के पीछे कुछ नियमों का प्रयोग करेंगे। देखिए, इष्यति, इष्यतः, इष्यन्ति, इष्यसि, इष्यथः, इष्यथ, इष्यामि, इष्यावः, इष्यामः। पठ धातु लृट् लकार में पठिष्यति, पठिष्यतः, पठिष्यन्ति, पठिष्यसि, पठिष्यथः, पठिष्यथ, पठिष्यामि, पठिष्यावः, पठिष्यामः। गम धातु लृट् लकार में गमिष्यति, गमिष्यतः, गमिष्यन्ति, गमिष्यसि, गमिष्यथः, गमिष्यथ, गमिष्यामि, गमिष्यावः, गमिष्यामः। बच्चों, पा धातु में नियम थोड़ा सा अलग है। इसका प्रयोग लृट् लकार में कैसे करते हैं, आइए देखिए। पास्यति, पास्यतः, पास्यन्ति, पास्यसि, पास्यथः, पास्यथ, पास्यामि, पास्यावः, पास्यामः। अस धातु का प्रयोग लृट् लकार में भविष्यति, भविष्यतः, भविष्यन्ति, भविष्यसि, भविष्यतः, भविष्यथ, भविष्यामि, भविष्यावः, भविष्यामः। तो बच्चों, ये थी आपकी चार धातुएं लट और लृट् लकार में। आप इनको बार-बार उच्चारण करके सीखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और आपका कल्याण हो।